हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे सफल लोगों के बारे में। सारे safal Logon ki EK सबसे कॉमन आदत वो क्या है? जितने भी सफल लोग हैं, आपके नज़र में जो भी व्यक्ति सफल है, चाहे वो इंटरनेशनल लेवल पे हो, किसी भी कंट्री का हो, चाहे आपके इंडिया का हो, चाहे आपका स्टेट का हो, या आपका शहर का हो, या आपके सोसाइटी में हो, आपकी कॉलोनी का हो, जिस कॉलोनी में आप रहते हैं, आपके नज़र में जो भी सफल है, किसी भी फील्ड का हो, डिफरेंट डिफरेंट फील्ड का हो, चाहे वो सफल बिजनेसमैन हो या सफल प्रोफेशनल हो, सफल क्रिकेटर हो, सफल फिल्म स्टार हो, चाहे किसी भी प्रोफेशन में जो आपको लगे कि ये व्यक्ति आपके नज़र में सफल है, जितने भी सफल व्यक्ति है, अलग-अलग बैकग्राउंड के सफल लोग हैं, उनके ऊपर स्टडी करेंगे तो सब में से एक कॉमन आदत मिलेगी। मतलब सब में से कुछ ना कुछ आदतें होंगे, कुछ हैबिट्स होंगे, सक्सेसफुल लोगों की कुछ हैबिट्स जरूर होंगे, मगर सब में जो पाई जाती है, सब में जो कॉमन है, वो एक आदत है, एक हैबिट है जो सब में कॉमन है। वो हैबिट क्या है? वो हैबिट है टॉप प्रायोरिटी। टॉप प्रायोरिटी मतलब कोई भी व्यक्ति किसी भी फील्ड में कामयाब हुआ है, एक सफल व्यक्ति का हम लेते हैं, कोई भी सफल व्यक्ति आपके नज़र में वो किसी भी फील्ड में कामयाब हुआ है, वो उसी फील्ड को अपने प्रायोरिटी में टॉप में रखा है, एक नंबर पे रखा है। सुबह उठते ही पहले उसी फील्ड के बारे में सोचता है, रात को सोने से पहले उसी फील्ड के बारे में सोचता है। चलिए एक क्रिकेट की बात करते हैं। कोई व्यक्ति आपके नज़र में, आपके हिसाब से सफल क्रिकेटर है, चाहे नेशनल लेवल पे हो चाहे इंटरनेशनल लेवल पे हो, उन्होंने अपने जो भी काम है, अपने काम के साथ साथ क्रिकेट को टॉप प्रायोरिटी में रखा है। चाहे किसी फील्ड के आप एग्जाम्पल ले सकते हैं, वो हमेशा जिस फील्ड में वो कामयाब हुए हैं, सफल हुए हैं, success हुए हैं, उसी फील्ड को अपने टॉप प्रायोरिटी में रखा है। जो असफल लोग हैं, जो फेलियर लोग हैं, वो सफल होना तो चाहते थे, सफल होना चाहते भी तो हैं, मगर फेल क्यों हो जाते हैं? इसीलिए फेल हो जाते हैं, जिस फील्ड में वो कामयाब होना चाहते हैं उसको टॉप प्रायोरिटी पे नहीं रख पाते हैं। जैसे एग्जाम्पल देंगे क्रिकेट, एक स्कूल में पढ़ता हुआ बच्चा, एक स्टूडेंट सचिन तेंदुलकर बनने के लिए या विराट कोहली जैसे बनने के लिए, एक कामयाब क्रिकेटर बनने के लिए सपना देखता है, ड्रीम भी होता है, मुझे एक सफल क्रिकेटर बनना है इनके जैसा। उनका एक आइडियल पर्सन है, कोई भी पर्सन का आप नाम ले सकते हैं जो सफल है आपके नज़र में क्रिकेट में, उनका एक आइडियल पर्सन है, उनका एक हीरो है जो मैं उनके जैसे बनना चाहता हूँ। जैसे वो स्कूल से आता है, उसका फोटो देखता है, मैं इनके जैसे बनूंगा, मैं क्रिकेट में नाम कमाऊंगा, मैं क्रिकेट में उनके जैसे रिकॉर्ड ब्रेक करूंगा। मम्मी बोलती है, क्या कर रहे हो बेटा, अभी ट्यूशन टीचर आने वाले हैं, जल्दी से ट्यूशन्स का जो होमवर्क दिया ना वो फटाफट कर ले। वो बच्चा फोटो को रख लेता है और ट्यूशन का जो होमवर्क है वो कर लेता है। फिर ट्यूशन टीचर आ जाते हैं। ट्यूशन जाने के बाद वो फिर वो फोटो को देखता है, वो सफल क्रिकेटर को देखता है, सोचता है कि मैं इनके जैसे बनूंगा। फिर मम्मी बोलती है, कल स्कूल का होमवर्क है, कल स्कूल जाना है ना, जो होमवर्क मिला है ना उसको फटाफट कर। वो होमवर्क में लग जाता है। होमवर्क ख़त्म करके फिर वो फोटो को देखता है जिसमें वो सफल बनना चाहता है, जो उसका आइडियल है। फिर मम्मी बोलती है, रात बहुत ज़्यादा हो गई है, सो जाओ, कल सुबह उठ के स्कूल जाना है। फिर सुबह उठता है, उस सफल क्रिकेटर का फोटो देखता है, फिर सोचता है मैं उनके जैसे बनूंगा। फिर मम्मी बोलती है, जल्दी से फटाफट नहा लो, तैयार हो जाओ, स्कूल में लेट हो जाओगे। वो फिर जल्दी से फटाफट रेडी होता है, नाश्ता करता है, स्कूल निकल जाता है। स्कूल से आने के बाद फिर वो फोटो को देखता है, फिर सोचता है कि मैं उनके जैसे बनूंगा। फिर मम्मी बोलती है, ट्यूशन टीचर आने वाले हैं, जो होमवर्क दिया है ट्यूशन का वो कर ले। वो ऐसे करता है, रोज़ ऐसे करता है। रोज़ स्कूल जाता है, आके फिर ट्यूशन लेता है, फिर स्कूल का होमवर्क करता है, फिर स्कूल जाता है। संडे के दिन छुट्टी मिलता है या महीने में एक दो दिन को भी छुट्टी मिलता है तो क्रिकेट प्रैक्टिस कर लेता है। आपको क्या लगता है महीने में एक दो दिन क्रिकेट प्रैक्टिस करके, ऐसे भी संडे के संडे क्रिकेट प्रैक्टिस करके वो सफल क्रिकेटर हो जाएगा, जिसका जो सपना है एक सफल, जो उसका आइडियल है सफल क्रिकेटर, उनके से बन जाएगा? नहीं बन पाएगा, क्योंकि टॉप प्रायोरिटी में वो क्रिकेट को नहीं रखा। टॉप प्रायोरिटी में रखना पड़ेगा, डेली बेसिस में क्रिकेट प्रैक्टिस करना पड़ेगा, डेली बेसिस में। देखिए, स्कूल तो जाना है, पढ़ाई तो करना है, ये तो ज़रूरी है, मगर उसके साथ साथ उसका जो ड्रीम है सफल क्रिकेटर बनना है, उसके लिए डेली बेसिस में उसको प्रैक्टिस करना पड़ेगा। डेली बेसिस में क्रिकेट के लिए उसको टाइम निकालना पड़ेगा, प्रायोरिटी में रखना पड़ेगा क्रिकेट को, तभी जाके वो बड़ा होकर एक सफल क्रिकेटर बन सकता है। आइए एक दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, network marketing. ये देखा गया जनरल लोग 10 साल से 15 साल से अपनी नौकरी करते करते, अपना दुकान चलाते चलाते, या कोई भी प्रोफेशन में, चाहे किसी फील्ड का हो, चाहे इंश्योरेंस सेक्टर का हो, चाहे ट्यूशन्स लाइन का हो, चाहे किसी फील्ड का हो, 10 से 15 साल अपने काम को करते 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 उसको महसूस होता है, उसको लगता है कि मेरे जो बड़े बड़े ड्रीम है, मेरे जो बड़े बड़े सपने हैं, वो जॉब करते हुए, दुकान चलाते हुए, जो मैं प्रोफेशन में हूँ उसमें पूरा होने वाला नहीं है। मुझे पूरा करने के लिए network marketing करना पड़ेगा। और डिसीजन भी लेता है और network marketing भी ज्वाइन कर लेता है।
वो नेटवर्क मार्केट ज्वाइन करने के बाद क्या करता है वो? पिछले दस साल से पंद्रह साल से जिस फील्ड में वो काम करता है उसी को प्रायोरिटी देता है। सुबह उठ के अपनी नौकरी के लिए सोचता है कि सुबह उठ के अपनी दुकान खोलने के बाद सोचता है। जब नौकरी से आता है थक जाता है, फिर बोलता है आज टाइम नहीं है, कल फिर network marketing करने के लिए करेंगे। फिर कल अब भी ऑफिस से आके थक जाता है, फिर बोलता है परसों, ऐसे करके कभी हफ्ते में, कभी दो हफ्ते में, कभी पंद्रह दिन में, कभी महीने में एक दो दिन कभी टाइम मिला तो network marketing के लिए थोड़ा बहुत काम कर लिया, नहीं तो नहीं। आपको क्या लगता है ऐसे महीने में एक दो बार कभी थोड़ा बहुत टाइम निकाल के वो network marketing में बहुत बड़ा सफल नेटवर्कर बन सकता है, बहुत बड़े बड़े ड्रीम पूरा कर सकता है? नहीं। उसके लिए क्या करना पड़ेगा? उसको टॉप प्रायोरिटी में रखना पड़ेगा network marketing को। सुबह उठ के network marketing के लिए सोचना पड़ेगा, रात को सोने से पहले अगले दिन network marketing के लिए क्या करना है उसको सोचना पड़ेगा। देखिए, उसका जो डेली बेसिस नीड्स है उसके लिए वो नौकरी कर रहा है या दुकानदार है या जो भी प्रोफेशन है वो करें, वो तो उसका बेसिक नीड उसमें पूरा हो रहा है, उसको तो करें। और उसके साथ साथ उसके साथ साथ डेली बेसिस में रोज उसको network marketing करना पड़ेगा, मतलब प्रायोरिटी में रखना पड़ेगा। वो प्रायोरिटी में नहीं रखता है, जब टाइम मिलता है, जब फुर्सत मिलता है तब करता है, इसलिए वो कामयाब नहीं होता है। तो सारे safal Logon ki एक सबसे कॉमन आदत टॉप प्रायोरिटी। तो फ्रेंड्स, आज हमारा जो डिस्कशन है, जितने भी सफल लोग हैं सबका जो कॉमन आदत है टॉप प्रायोरिटी। किसी भी फील्ड में आप सफल होना चाहते हो, कोई भी फील्ड आपने चूज किया, किसी भी फील्ड में आप सफल हो सकते हो, उसी फील्ड को आपको टॉप प्रायोरिटी में रखना पड़ेगा। अपने बेसिक नीड्स के लिए जो भी आप काम कर रहे हैं करते रहिए, उसके साथ साथ जिस फील्ड में आप कामयाब होना चाहते हो उसी फील्ड के लिए डेली बेसिस में रोज़ आपको काम करना पड़ेगा, आपको टॉप प्रायोरिटी में रखना पड़ेगा।
फ्रेंड्स, ये वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक ज़रूर करना और अपने टीम में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। अगर आप पहली बार इस चैनल में हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।